आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे एनिमल सेल्स के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होता है कंपोस्ट होता है सेल से। सेल जो होता है fundamental structural and functional unit होता है ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म का। सेल्स को सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने देखा। माइक्रोस्कोप के इन्वेंशंस के बाद एंटोनो वान ल्यूवेनहॉक ने सबसे पहले लिविंग सेल को देखा। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के इन्वेंशंस के बाद ऑल सेल के स्ट्रक्चर को डिटेल में अध्ययन किया गया। चलिए डिटेल में समझते हैं एनिमल सेल्स के डायग्राम को। सेल्स के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन्स पाया जाता है जिसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स कहा जाता है। यह प्रोटेक्शन करता है सेल्स को और यह फिक्स करता है सेल्स के अंदर के इन्वायरमेंट्स को। प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स जो होता है यह ट्रांसपोर्ट करता है न्यूट्रिएंट्स को सेल में और टॉक्सिक सबस्टेंस को सेल से बाहर करता है। यह जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दिखाई दे रहा है जिसे माइक्रोविलाई कहा जाता है। माइक्रोविलाई जो होता है इंक्रीज करता है सरफेस एरिया को और मिनिमाइज करता है एनी इंक्रीज वॉल्यूम्स को। इसके अलावा यह एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन का कार्य भी करता है। यह जो पोजीशन दिख रहा है उसे न्यूक्लियस कहा जाता है। न्यूक्लियस जो होता है सभी यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है, रेड ब्लड को छोड़कर। यह सेल्स के ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को कंट्रोल करता है। इसमें सेल्स की हेरिडिटी इंफॉर्मेशन होता है। यह डीएनए स्टोरेज का कंपोनेंट्स होता है। यह जो न्यूक्लियस के अंदर छोटा सा स्ट्रक्चर दिख रहा है उसे न्यूक्लियोलस कहा जाता है। न्यूक्लियोलस जो होता है वह स्फेरिकल स्ट्रक्चर का होता है जो सेल्स के न्यूक्लियस में पाया जाता है, जिसका प्राइमरी कार्य सेल के राइबोसोम का उत्पादन करना और संयोजन करना है। यह जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, यह न्यूक्लियर इन्वेलप का होता है। न्यूक्लियर इन्वेलप जो होता है हाईली रेगुलेटेड मेम्ब्रेन बैरियर होता है, जो सेपरेट करता है न्यूक्लियस को साइटोप्लाज्म से। इसमें बड़ी संख्या में प्रोटीन्स होता है। अगर अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जेली लाइक फ्लूइड जो होता है सेल्स में, उसे साइटोप्लाज्म कहा जाता है। साइटोप्लाज्म जो होता है रिस्पॉन्सिबल होता है सेल शेप को मेंटेन करने में। साइटोप्लाज्म जो होता है मीडियम का कार्य करता है मॉलिक्यूल्स के मूवमेंट करने के लिए। यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है उसे माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल्स कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल होता है, जो मोस्टली यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है उसे लाइसोसोम कहा जाता है। लाइसोसोम जो होता है हमारे शरीर का इम्पोर्टेंट ऑर्गन होता है, जिसे सुसाइड बैग ऑफ सेल्स के नाम से भी जाना जाता है। लाइसोसोम जो होता है डबल मेम्ब्रेन ऑर्गन होता है। यह जो सिलेंड्रिकल शेप का दिख रहा है उसे सेंट्रियोल्स कहा जाता है। यह हेल्प करता है सेल्स को सेल डिवीजन के दौरान। यह वर्क करता है जब माइटोसिस और मियोसिस की प्रक्रिया होता है। यह जो स्ट्रक्चर दिख रहा है उसे पेरोक्सिसोम कहा जाता है। पेरोक्सिसोम जो होता है साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड होता है। पेरोक्सिसोम में एंजाइम होते हैं जो सामान्य रूप से सेल में पाए जाने वाले मॉलिक्यूल्स, विशेष रूप से फैटी एसिड और अमीनो एसिड को ऑक्सीकरण करता है। यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसे रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है।
और यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है उसे स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहा जाता है। और यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है उसे राइबोसोम्स कहते हैं। राइबोसोम्स जो होता है यह एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूलर मशीन होता है जो पाया जाता है लिविंग सेल्स में।